तुझ में रब दिखता है।
Welcome back dear subscribers. तो आज की इस video par main aapko dikhane wala हूँ कैसे आप कुछ इस तरह का वायरल cricket video editing कर सकते हो वीएन ऐप में। और मैं आपको एक सीक्रेट चीज़ बताता हूँ, अभी तक किसी ने इस ईयर में इस तरह का क्रिकेट वीडियो नहीं बनाया है। और आपको तो पता ही होगा अभी के टाइम में क्रिकेट ट्रेंड में है और ICC men's one day international cricket match भी चल रहा है। तो ये आपके लिए बिल्कुल सही मौका है वीडियो वायरल करने का। अगर अभी सबसे पहले इस तरह का वीडियो बना के इंस्टाग्राम रील पे अपलोड करते हो तो आपकी वीडियो ज़रूर वायरल जाएगी। तो अगर आपको अपने वीडियो को वायरल करना है, ट्रेंडिंग में लेके जाना है, तो इस video पर बने रहें और अभी हम अपने एडिटिंग को स्टार्ट कर लेते हैं। तो cricket video editing हम करने वाले हैं वीएन ऐप में। तो सबसे पहले आप अपने वीएन ऐप को ओपन कर लेना। अगर आपके पास वीएन ऐप नहीं है तो आप प्ले स्टोर से इसे इंस्टॉल कर सकते हो। ये बिल्कुल फ्री वीडियो एडिटिंग ऐप है। जब आप इसे ओपन करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। Then आपको यहाँ पे प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है, फिर न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके अपने वीडियो को सेलेक्ट करना है जो आपने क्रिकेट खेलते समय शूट किया होगा। Then next के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो वीडियो होगा वो ऐड हो जाएगा। Then आपको अपने वीडियो को प्ले करना है और जहाँ पे आपने शॉट मारा है, लाइक यहाँ पे हमारे एक मस्त वाला शॉट यहाँ पे लग गया है, ठीक है। तो इसी तरीके से जब भी आप बॉल को हिट करते हो तो वहाँ पे आपको आ जाना है और अपने वीडियो को स्प्लिट कर देना है। ओके, स्प्लिट कर देना है क्योंकि नेक्स्ट वाला जो पार्ट है उसे हमें स्लो करना होगा। तो आप इस तरीके से स्प्लिट कर देना। फिर यहाँ पे जो आपका सेकेंड पार्ट रहेगा, मीन्स जहाँ से आपका हिट हो चुका है बॉल, उसके आगे वाले क्लिप में आप आना और स्पीड के ऊपर जाके आपको यहाँ पे स्पीड को कम करना है। तो आप रेगुलर का यूज़ कर सकते हो। रेगुलर के ऊपर क्लिक करके यहाँ से आप अपने स्पीड को कम कर लेना जितना आपको सही लगता है। हमारी वीडियो ऑलरेडी थोड़े बहुत स्लो है तो इसलिए हम इसे ज़्यादा स्लो नहीं कर रहे और उसके बाद डन कर दे रहे, ठीक है। तो इस तरीके से करके जब आपका शॉट लग जाता है उस समय पे आपको अपनी वीडियो को स्लो कर देना है। ओके, स्लो कर देने के बाद आपको जस्ट यहाँ पे लास्ट में आना होगा, एक इनपुट टाइटल करके रहता है, इसे आप डिलीट कर देना। अब जहाँ पे आपने ये शॉट लगाया है, ठीक है, जहाँ पे भी आपका ये बॉल हिट हुआ है वहाँ पे आपको आना है और उस क्रिकेटर का आपको इमेज ऐड करना होगा। तो इमेज ऐड करने के लिए आप इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हो, पीआईपी का। इसके ऊपर आपको क्लिक करना, वीडियो एंड फोटो के ऊपर आपको चले जाना, फिर फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाके उन क्रिकेटर का आपको सेलेक्ट कर लेना है फ़ोटो जिनका आप बनाना चाहते हो। लाइक यहाँ पे हमने ये फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया, आप विराट का या फिर कोई भी फेमस क्रिकेटर का आप यहाँ पे जस्ट इमेज यूज कर सकते हो, ठीक है। देन इसमें एक फेड इफेक्ट आपको ऐड करना है, सो उसके लिए आप यहाँ पे स्क्रॉल करना एंड आपको एक मास्क का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर देना, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद लीनियर को सेलेक्ट करना है, बट लीनियर को एक बार और क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का ऑप्शन से देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आप एडजस्ट करना चाहते हो उतना आप यहाँ से क्रॉप करके इस फेड का यूज़ करके फेड कर देना और डन कर देना है। फिर इसे आपको अच्छे तरीके से यहाँ पे ऊपर में एडजस्ट कर लेना है। देन यहाँ से ये जो क्रॉप वगैरह है आप अच्छे तरीके से कर सकते हो, लाइक इतना हम कर लेते हैं, परफेक्ट लग रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे एडजस्ट कर लेना इस तरीके से। देन इसका जो ड्यूरेशन है उसे आपको पूरे वीडियो के लास्ट तक रखना है, सो इसे हम यहाँ पे इंक्रीज़ करके लास्ट तक कर देंगे। अब आपको इसमें एक छोटा सा सेक इफेक्ट सिर्फ ऐड करना होगा। तो सेक इफेक्ट ऐड करने के लिए आप अपने फ़ोटो पे ही क्लिक रहना और यहाँ पे आपको एक एफएक्स का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। फिर यहाँ पे आप जूम इन को यूज़ कर सकते हो या फिर जीटेल को भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपको सही लगता है आप उसे यूज़ करना, मुझे तो जूम इन सही लग रहा है, सो हम इसी को यूज़ करेंगे और इसे पूरा स्टार्टिंग में रख देंगे, ठीक है। देन डन कर देना है। तो आप यहाँ पे देख पाओगे कुछ इस तरीके का हमारा एनिमेशन बन जा रहा है, ठीक है। तो जहाँ पे ये शॉर्ट लग रहा है उसके बाद ये एनिमेशन बन जा रहा है। तो इस तरीके से आपको ये बना लेना है। अब इसके साथ आपको यहाँ पे वो जो ओवरले है ना ग्लोइंग वाला, उसे ऐड करना होगा। तो उसे ऐड करने के लिए इसी पोजीशन पे आप रहना और फिर से इसी पीआईपी के ऊपर क्लिक करके वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करना और इस बार वीडियो वाले सेक्शन में जाके जस्ट आपको उस वाले ओवरले को सेलेक्ट कर लेना है। लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप इसे डिस्क्रिप्शन से गेन कर सकते हो, ठीक है। अब इसे पूरा स्क्रीन में अच्छा से हम यहाँ पे फिल कर लेंगे। जहाँ पे आपका फ़ोटो होगा वहीं पे आपको फिल करना है। देन उसके बाद यहाँ स्क्रॉल करके इसका ब्लैक पार्ट हटाने के लिए आपको ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पे एक स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, इसे सेलेक्ट कर लेना, फिर डन कर देना है। देन इसमें आप मोशन में आके फेड को सेलेक्ट कर लोगे तो अच्छा लगेगा, ठीक है। देन डन कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो वीडियो है वो ऑलमोस्ट क्रिएट हो चुका है, आप देख सकते हो, ठीक है। अब इसमें हमें जस्ट म्यूज़िक ऐड करना है, तो म्यूज़िक ऐड करने के लिए इसके ऊपर आपको क्लिक करना, फिर म्यूज़िक के ऊपर क्लिक करना, फिर माई म्यूज़िक में आपको जाना है एंड म्यूज़िक लाइब्रेरी से जस्ट म्यूज़िक को सेलेक्ट कर लेना। और हाँ, जो म्यूज़िक मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से उस म्यूज़िक को सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब डाउनलोड कर सकते हो।
तो इस वाले म्यूज़िक को जस्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे डन कर देना है। और हाँ, इस म्यूज़िक में एक आपको पॉइंट सुनाई देगा, तुझ में रब दिखता है, ठीक है। तो जहाँ पे भी ये चीज़ बोल रहा होगा उसे आपको लाके इस पोजीशन पे रखना है। जब आपके जो भी क्रिकेटर हैं उनका जब पिक्चर आएगा वहाँ पे ये लाइन रहना चाहिए। तो आप यहाँ पे स्टार्टिंग से थोड़ा सा इसे क्रॉप कर देना और इसे पकड़ के आगे ले आना, ठीक है। तो वो जो लाइन होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। एडजस्ट कर लेना इस तरीके से, मतलब कि म्यूज़िक को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। जहाँ पे ये बोलेगा तुझ में रब दिखता है वहाँ पे आपका ये फ़ोटो आ जाना चाहिए, ठीक है। तो एडजस्ट कर लेना एंड आपका जो वीडियो होगा वो कम्प्लीटली यहाँ पे बन चुका है, ठीक है। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से रेजुलेशन को थाउजेंड एटी, फ्रेम रेट को सिक्सटी ज़रूर से कर लेना क्योंकि हमने स्लो मोशन किया था। उसके बाद ये जो बीट रेट है उसे थर्टी के आसपास रख के एक्सपोर्ट कर देना है। तो अच्छे क्वालिटी में आपका जो वीडियो होगा वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। I hope आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।